क्योंकि आ, देश का नाम रोशन पेरिस ओलंपिक में खिलाड़ी मनु भाकर ने किया है और दो मेडल जो हैं वो देश को दिलाया है। इसको लेकर के हरियाणा खेल मंत्री संजय सिंह हमारे साथ बने हुए हैं। हमारे सहयोगी साहिल रुखाया उनके साथ वहां मौजूद हैं जो तमाम सवाल और उनके रिएक्शंस लेंगे। Sahil, over to you.
बिल्कुल सीमा, हरियाणा के खिलाड़ियों ने पैरा ओलंपिक में जो है इतिहास रचने का काम किया है। शूटर मनु भाकर ने जो है दूसरा bronze Medal जो है वो पैरा ओलंपिक में जो है वो हासिल किया है। इस वक्त हमारे साथ हरियाणा के खेल मंत्री संजय सिंह जी मौजूद है। सर, दूसरा bronze Medal जो है हरियाणा की शूटर मनु भाकर ने लिया है, किस तरीके से देखते हैं? लगातार जो है हरियाणा के खिलाड़ी जो है वो हरियाणा का, भारत का जो नाम रोशन है वो पैरा ओलंपिक में जो है वो करने जा रहे हैं।
मैं सबसे पहले मनु भाकर और सरबजोत की जोड़ी को बहुत बहुत बधाई देता हूं। और मनु भाकर ने जो एक रिकॉर्ड करने का जो काम किया कि जो डबल मेडल शायद देश में पहली बार हमारी मनु भाकर जो लेके आई है, वो अपने आप में एक इतिहास है। दूसरा, हमारे प्रदेश की जो खेल नीति है, मैं उसके लिए हमारे नेतृत्व का धन्यवाद करता हूं। हमने पहली बार जब 2014 में भारतीय जनता पार्टी ने कमान संभाली तो मैं समझता हूं हमने जो गोल्ड मेडल हमारे जो ओलंपिक गेमों में लेकर था उसको छः करोड़ रुपए और सिल्वर पर चार करोड़ रुपए और ढाई करोड़ रुपए हम जो bronze पर देने का काम करते हैं। तो इस प्रकार पहली बार कैश अवार्ड देने का हमारी सरकार ने काम किया। इतना ही नहीं, हमने हर खिलाड़ी को जो भी सुविधा की आवश्यकता है उनको सुविधाएं देने का काम किया है। उसी के बलबूते पर आज हमारे खिलाड़ी पूरे देश का नाम रोशन कर रहे हैं। और अभी तो हमारा ये कहते हैं ना, हरियाणा का एक बल्ला शुरू हुआ है। आने वाले समय में हरियाणा के हमारे तकरीबन खिलाड़ी अच्छे मेडल लेकर के आएंगे और देश का नाम रोशन करेंगे। इसके लिए मैं हमारे केंद्रीय नेतृत्व प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद करता हूं कि वो पूरे ओलंपिक पर इतना व्यस्त होते हुए भी सभी खिलाड़ियों पर ध्यान रखे हुए हैं और उनको हर समय अपडेट देते हैं। जो भी आवश्यकता होती है उनकी हर संभव प्रयास मदद करते हैं।
शूटर मनु भाकर ने इतिहास रच दिया, दूसरा कांस्य पदक उन्होंने जो है वो पैरा ओलंपिक में जो है वो जीता है।
हम जो हमारे दोनों खिलाड़ियों ने जो प्रदेश का देश का नाम रोशन किया है, वो जब भी पेरिस से आएंगे हमारी सरकार उनका स्वागत करेगी और उनके स्वागत के लिए पूरा प्रदेश का हर युवा उनके साथ खड़ा हुआ है और उनसे काफी उम्मीद है हमारे खिलाड़ियों से कि हमारे प्रदेश का नाम रोशन करें, देश का नाम रोशन करें।
किस तरीके से अप्रिशिएट किया जाएगा? क्या कुछ हरियाणा सरकार की ओर से उन्हें जो है जो राशि दी जाएगी, जो क्या क्राइटेरिया जो बनता है, किस तरीके से अप्रिशिएट जो है वो जब भारत आएंगे तो किया जाएगा?
मैंने अभी आपको बताया ना, हमारी जो खेल नीति है मैं उसकी बात करूं तो पहला हमारा प्रदेश है जो गोल्ड मेडल लेकर के आता है जो बच्चा ओलंपिक में, उनको छह करोड़ रुपए बहुत बड़ी राशि होती है जो हमारी सरकार देने का काम करती है। जो सिल्वर मेडल उसमें चार करोड़ रुपए और bronze Medal पर ढाई करोड़ रुपए हम देने का काम करते हैं। और इसके बावजूद भी हमारे खिलाड़ियों को सरकार में नौकरी देने का काम हम लोग करते हैं और उनके नाम पर हम लोग पूरे प्रदेश में, देश में जो भी उनको फैसिलिटी आवश्यकता होती है वो फैसिलिटी देने का हम लोग काम करते हैं।
जब भी खेल और खिलाड़ियों की बात आती है तो हरियाणा का नाम तो जहन में जरूर आता है। और किस तरीके की उम्मीद है आपको, कितने Medal आएंगे? क्योंकि पूरे देश में हरियाणा जब जब भी ऐसी कोई खेल होते हैं, चाहे वो टोक्यो ओलंपिक की बात हो, Paris Olympic की बात हो, तो और किस तरीके के आपको क्या लगता है कि कितने Medal और आने वाले?
हरियाणा हमारी खेल नीति के अनुसार और हमारे जो प्रदेश नेतृत्व पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी और नायब सैनी जी की जोड़ी ने खेलों में नहीं, मैं समझता हूँ बहुत से कामों में देश में पहले नंबर पर आज हरियाणा खड़ा किया है। चाहे वो जीएसटी की बात हो, चाहे खिलाड़ियों की बात हो, चाहे हमारे लोगों को सुविधा देने की बात हो, पोर्टल पर जो जितनी सुविधाएं हमारे प्रदेश की सरकार आम लोगों को, आम नागरिकों को जो मुहैया कराने का काम करती है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी मिसाल है। और आज जो आज जो कार्यक्रम किया था, पहली बार एक बटन पर 48 घंटे के अंदर अंदर अपॉइंटमेंट करके उनको स्टेशन देना और बिल्कुल भी किसी भी बिना पर्ची बिना खर्ची के जो आज भी काम किया है, मैं समझता हूँ काम के आधार पर अगर देखा जाए, जहाँ तक कांग्रेस की सरकार बात करती है हरियाणा हिसाब मांगेगा, उनको अपने हिसाब की बात करनी चाहिए। हमने दस साल में जो हमारे दस साल अभी दो महीने हमारे बाकी हैं, अभी हमने करीब करीब एक लाख इकतालीस हजार जो नौकरियां देने का जो हमारे चाहे पीएससी की बात हो चाहे एचएसएससी की बात हो, देने का हमारी सरकार ने काम किया है। और मैं समझता हूँ हरियाणा आज हर स्तर पर नंबर वन पर हरियाणा है।
तो किस तरीके का सम्मान समारोह किया जाएगा जब वो भारत लौटेंगे? कोई कोई बड़ा कार्यक्रम करने की तैयारी है सरकार की ओर से?
बिल्कुल, हमारी सरकार उनके स्वागत में कार्यक्रम करेगी और बहुत अच्छा हमारे खिलाड़ियों ने देश का नाम रोशन किया है। मैं एक बार फिर दो मनु भाकर और सरबजोत को बहुत बहुत बधाई देता हूं और उनके परिवारों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं और ख़ासतौर पर उन कोच जिन्होंने बड़ी मेहनत के साथ उनकी जो प्रैक्टिस कराई, उनको भी बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं।
तो आप मनु भाकर और सरबजोत के परिवार से या उनसे खुद से बातचीत हो पाई आपकी?
हाँ, मेरी मनु भाकर के फादर से मेरी बात हुई थी कल और मेरी कोच से अपने मनोज जी से मेरी बात हुई है और मैं भी चार तारीख को वहाँ पेरिस में पहुँच रहा हूँ अपने खिलाड़ियों के साथ। मैं भी वहाँ स्टेडियम में बैठ कर उनके साथ मैच देखेंगे और उनका मनोबल बढ़ाने का हम लोग काम करेंगे।
तो आप खुद भी रिसीव करने जाएंगे जब वो भारत आएंगे, एयरपोर्ट पे जाएंगे आप उनके सम्मान के लिए?
मैं खुद पेरिस ही जा रहा हूँ उनको।
तो बिल्कुल सीमा, खेल मंत्री हरियाणा के संजय सिंह खुद जो है चार तारीख को पैरा पेरिस में ओलंपिक कार्यक्रम में वहां जाएंगे और खिलाड़ियों का मान सम्मान बढ़ाने की बात जो है वो हरियाणा के खेल मंत्री संजय सिंह की ओर से की गई है। जी सीमा।
बिल्कुल, और साहिल, हालांकि क्योंकि खेल मंत्री हमारे साथ मौजूद है तो उनसे ये भी जानने की कोशिश करें, क्योंकि इतने कम उम्र में मनु भाकर ने जो नाम रोशन देश का किया है, देश की धरोहर के तौर पर वो अब परिचित होंगी, तो कैसे उसका इस्तेमाल हरियाणा में बाकी खिलाड़ियों के लिए किया जाएगा, खासतौर पर महिला खिलाड़ियों के आ, के सामने उनको किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाएगा, किस तरह का फायदा यहाँ पर उठाते हैं उनसे नजर आएंगे सभी।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि महज 22 साल की उम्र में मनु भाकर ने इतिहास जो है वो रच दिया है, bronze Medal जो है वो दूसरा लाने का काम किया है। दूसरों को भी मोटिवेशन मिलेगा जिस तरीके से 22 साल की महज उम्र में दूसरा bronze Medal लाने पर इतिहास जो है वो मनु भाकर ने रच दिया है।
बिल्कुल, सभी युवाओं को एक सीख लेनी चाहिए और लगन और मेहनत के साथ कोई भी काम हो, चाहे पढ़ाई की बात हो चाहे खेल की बात हो, उसमें अभ्यास करना चाहिए और उसी का रिजल्ट आज मनु भाकर उनके सामने है।
बिल्कुल, जिस तरीके से जो संजय सिंह है, तमाम जानकारी जो है इंडिया न्यूज के कैमरे के माध्यम से हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं और लगातार जो है सम्मान की बात जो है वो संजय सिंह की ओर से की जा रही है और उनका साफ तौर पर कहना है कि एक भव्य कार्यक्रम जो है हरियाणा में किया जाएगा। जब खिलाड़ी जो है वो भारत लौटेंगे तो एक भव्य कार्यक्रम का आयोजन जो है वो किया जाएगा। जी सीमा।
चलिए, आपका बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी और ये बड़ी चर्चा करने के लिए। और इस बीच आ, हमारे साथ हरियाणा।